तो चलिए आज हमें कैसी रेसिपी बनाएंगे जो बहुत ही इसी और कुछ रेसिपी है और आप इसे पराठाउं के साथ भी खा सकते हैं तो देखते हम कैसे बनाएंगे मैंने यहां पर गरम करने रख लिया है अब इसमें तेल डालेंगे उसको अच्छे से गरम होने दीजिएगा उसके पाद मैंने हाफ कप यहां पर चनादाल लिया हुआ है वह हम इसमें डाल के थोड़ा सा भूनेंगे इसे अच्छे से भूनी इसे एक फ्लेवर आता है तब तक आप इसे भूनी अच्छे से रेडिश होना चाहिए इसका कलर चुका है और बहुत ही अच्छा फ्रेग्रेंस भी आ रहा है चनादाल की कुछ भू भी आरी मैं आपे हाफ कप मुंफल यूज करूंगी ग्राम नट इसे भी हमें इस तरह से भूनना है तो भूनते वक्त हमें मैंने आपे पास्टेश लिचे लसुन की कलिया ली हुई है और धनिया पता है और दो तिन मिर्श भी डालेगी तो हम इसमें अच्छे से रेडि हो चुका है अब हम इसमें एक से दो टमाटर मेडियम साइज के मैं मैंने टमाटर डाल गया है चलिए अब इसमें स्वाद अनुसा नमल दालेंगे तो अच्छे से भूनने जब तक सॉफ्ट ना हो उमरे जुए टमाटर है यह जो टमाटर है सॉफ्ट हो चुका है अब हम इसे थंडा होने के राह देखेंगे और उसके बाद अच्छे से अच्छे से फाद पानी डाल की पेस्ट कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी इतनी होनी चाहिए तो देखें हमारी जो चट्टी है यह रेडी हो चुकी है बहुत ही ईजी और कुइक रेसिपी आप इसे दाल चावल या किसी थी तरह के पराठों के सार बना के खा सकते है और तो आपको अगर यह रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल पर इसे जरूर कमेंट केजएगा थैंक यू फर वाचिंग इस रेसिपी थैंक यू